हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप सब अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं कि हम लोग पढ़ रहे हैं NCERT class tenth geography. तो फ्रेंड्स, हम लोग क्लास टेंथ की एनसीईआरटी में पहले तीन चैप्टर कंप्लीट कर चुके हैं। आज हम चौथा चैप्टर पढ़ेंगे। तो फ्रेंड्स, इस चैप्टर का नाम है एग्रीकल्चर यानी कृषि। तो फ्रेंड्स, आज हम कृषि के बारे में पढ़ेंगे। फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं कि किसी भी एग्ज़ाम में जिसमें जीएस जीएस का पोर्शन हो, उसमें कम से कम नहीं एक दो क्वेश्चन कृषि से रिलेटेड मिल ही जाते हैं। तो फ्रेंड्स, जो कृषि का टॉपिक है हमारे एग्ज़ाम के दृष्टिकोण से बहुत ही इम्पोर्टेंट है, तो इसलिए इसको कई बार और मन लगाकर पढ़ना है। और इसमें जो छोटे-छोटे टॉपिक होते हैं, जो टर्म होते हैं, उसका ध्यान रखना है। तो चलिए शुरू करते हैं। बहुत ध्यान से पढ़ना शुरू कीजिए, एक एक शब्दों का ध्यान रखते हुए आगे बढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। कृषि की दृष्टि से भारत एक महत्वपूर्ण देश है। इसकी दो तिहाई जनसंख्या कृषि कार्यों में संलग्न है। यानी दो तिहाई जनसंख्या जो भारत की है वो कृषि कार्य में संलग्न है। कृषि एक प्राथमिक क्रिया है जो हमारे लिए अधिकांश खाद्यान्न उत्पन्न करती है। खाद्यान्नों के अतिरिक्त यह विभिन्न उद्योगों के लिए कच्चा माल भी पैदा करती है। इसके अतिरिक्त कुछ उत्पादों जैसे चाय, कॉफी, मसाले इत्यादि का भी निर्यात किया जाता है। क्या आप कृषिगत कच्चे माल पर आधारित कुछ उद्योगों के नाम बता सकते हैं? कृषि के प्रकार। कृषि हमारे देश की प्राचीन आर्थिक क्रिया है। पिछले हजारों वर्षों के दौरान भौतिक पर्यावरण, प्रौद्योगिकी और सामाजिक सांस्कृतिक रीति रिवाजों के अनुसार खेती करने की विधियों में सार्थक परिवर्तन हुआ है। जीवन निर्वाह खेती से लेकर वाणिज्य खेती तक कृषि के अनेक प्रकार हैं। वर्तमान समय में भारत के विभिन्न भागों में निम्नलिखित प्रकार के कृषि तंत्र अपनाए गए हैं। यानी कृषि भी कई तरीके से की जाती है। यहाँ पे कृषि कितने प्रकार की होती है उसके बारे में बात की गई है। प्रारंभिक जीविका निर्वाह कृषि, इस प्रकार की कृषि भारत के कुछ भागों में अभी भी की जाती है। प्रारंभिक जीवन निर्वाह कृषि भूमि के छोटे टुकड़ों पर आदिम कृषि औजारों जैसे लकड़ी के हल, डाओ और खुदाई करने वाली छड़ी तथा परिवार अथवा समुदाय श्रम की मदद से की जाती है। इस प्रकार की कृषि प्रायः मानसून, मृदा की प्राकृतिक उर्वरता और फसल उगाने के लिए अन्य पर्यावरणीय परिस्थितियों की उपयुक्तता पर निर्भर करती है।
अब आगे देखते हैं। अब यहाँ पे देखिए एक कर्तन एवं दहन दहन प्रणाली है, अक्सर शब्द सुनने को मिलता है, तो देखते हैं यह क्या है। यह कर्तन दहन प्रणाली कृषि है। किसान जमीन के टुकड़े साफ करके उन पर अपने परिवार के भरण पोषण के लिए अनाज व अन्य खाद्य फसलें उगाते हैं। जब मृदा की उर्वरता कम हो जाती है तो किसान उस भूमि के टुकड़े से स्थानांतरित हो जाते हैं। कृषि के लिए भूमि का दूसरा टुकड़ा साफ करते हैं। कृषि के इस प्रकार के स्थानांतरण से प्राकृतिक प्रक्रियाओं द्वारा मिट्टी की उर्वरता शक्ति बढ़ जाती है। क्योंकि किसान उर्वरक अथवा अन्य आधुनिक तकनीकों का प्रयोग नहीं करते हैं, इसलिए इस प्रकार की कृषि में उत्पादकता कम होती है। देश के विभिन्न भागों में इस प्रकार की कृषि को विभिन्न नामों से जाना जाता है। जो स्थानांतरित कृषि है इसको कई जगह पे कई नामों से जाना जाता है। इसमें से एक दो नाम दिया गया है, इसको हम देख लेते हैं कि उत्तर पूर्वी राज्यों जैसे असम, मेघालय, मिजोरम और नागालैंड में इसे झूम कहा जाता है। इसे झूम कहा जाता है। मणिपुर में पामलू और छत्तीसगढ़ के बस्तर जिले में अंडमान निकोबार द्वीप समूह में इसे दीपा कहा जाता है। तो फ्रेंड्स, इसको आपको याद रखना है। फ्रेंड्स, जैसे ही एनसीईआरटी का सेशन खत्म हो जाएगा तो आपको प्रॉपर एनसीईआरटी की शॉर्ट नोट्स भी प्रोवाइड कराई जाएगी और पढ़ाया भी जाएगा। उसका एक अलग सेशन होगा जिसमें सिर्फ आपको शॉर्ट नोट्स के बारे में बताया जाएगा। तो उसमें आपको pdf भी मिलेगा और साथ में नोट्स बनाना भी बताया जाएगा, तो साथ में नोट्स बना भी सकते हैं, कोई टॉपिक छूटेगा नहीं। तो अभी आप शांति से सिर्फ एनसीईआरटी पढ़ते चलिए, आपको बाकायदा नोट्स बनवाया जाएगा क्लास में ही। चलिए अब आगे देखते हैं। अब यहाँ पे एक शब्द है झूम, इसके बारे में कुछ जानकारी है, दे, दी गई है, इसको हम देख लेते हैं। झूम कर्तन दहन प्रणाली स्लैश एंड बर्न कृषि को मैक्सिको और मध्य अमेरिका में मिल्पा, यानी मैक्सिको और मध्य अमेरिका में इसे मिल्पा के नाम से जाना जाता है। वेनेजुएला में कोनुको, ब्राजील में रोका। वेनेजुएला में झूम कृषि को कोनुको कहा जाता है, सॉरी ब्राजील में रोका कहा जाता है, वेनेजुएला में कोनिको कहा जाता है। और मध्य अफ्रीका में मसोले, इंडोनेशिया में लदांग और वियतनाम में रे के नाम से जाना जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट है ये, वेरी इंपॉर्टेंट।
चलिए अब आगे देखते हैं। भारत में भी यह प्रारंभिक किस्म की खेती अनेक नामों से जानी जाती है, जैसे मध्य प्रदेश में बेबर या दहिया, आंध्र प्रदेश में पोडू अथवा पेंडा, उड़ीसा में पामाडाबी या कोमान या बरीगा, ये सब झूम कृषि के ही नाम हैं। पश्चिम घाट में कुमारी, दक्षिण पूर्वी राजस्थान में वालरे या वाल्टरे, हिमालयन क्षेत्र में खील, झारखंड में कुरुआ और उत्तर पूर्वी प्रदेशों में झूम। तो फ्रेंड्स, इस टाइम एग्जाम में क्वेश्चन शब्दों से रिलेटेड आ रहे हैं कि यह शब्द किससे रिलेटेड है। तो झूम से रिलेटेड जितने भी शब्द जहाँ पर बोले जाते हैं, इसके इस इसको एकदम अपने दिमाग में बैठा लीजिए या फिर लिख के चिपका दीजिए ताकि आपको बार बार देखते रहें तो वो चीज़ याद हो जाए। कई लोगों को सुन के याद होता है, सबकी अपनी अपनी कैपेसिटी अलग होती है, किसी को सुन के, किसी को लिख कर, किसी को देख कर, तो आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा, लेकिन आपको याद होना चाहिए क्योंकि इससे डेफिनेटली क्वेश्चन आएँगे। एक देखिए यहाँ पे कोष्टक में दिया गया है, इसको देखते हैं। एक कहानी है, इस कहानी को रहने देते हैं, आप खुद से अपनी बुक में पढ़ लीजिएगा। अब गहन जीविका कृषि क्या होती है इसके बारे में पढ़ते हैं। गहन जीविका कृषि, इस प्रकार की कृषि उन क्षेत्रों में की जाती है जहाँ भूमि पर जनसंख्या का दबाव अधिक होता है। यह श्रम गहन खेती है जहाँ अधिक उत्पादन के लिए अधिक मात्रा में जैव रासायनिक निवेशों और सिंचाई का प्रयोग किया जाता है। भूमि स्वामित्व के विरासत के अधिकार के कारण पीढ़ी दर पीढ़ी जोतों का आकार छोटा और अलाभप्रद होता जा रहा है। यानी जनसंख्या तो बढ़ रही लेकिन भूमि तो उतनी है, तो जो कृषि जोतों का आकार है वह छोटा होता जा रहा है, जिससे उत्पादकता में कमी आती जा रही है। किसान वैकल्पिक रो किसान वैकल्पिक रोजगार न होने के कारण सीमित भूमि से अधिकतम पैदावार लेने की कोशिश करते हैं, अतः कृषि भूमि पर अधिक दबाव दबाव पड़ता है। अब देखते हैं वाणिज्यिक कृषि क्या होती है। इस प्रकार की कृषि के मुख्य लक्षण आधुनिक निवेशों जैसे अधिक पैदावार देने वाले बीजों, रासायनिक उर्वरकों और कीटनाशकों के प्रयोग से उच्च पैदावार प्राप्त करना है। कृषि के वाणिज्यीकरण का स्तर विभिन्न प्रदेशों में अलग अलग है। उदाहरण के लिए हरियाणा और पंजाब में चावल वाणिज्य की एक फसल है, परंतु ओडिशा में एक जीविका फसल है।
रोपड़ कृषि भी एक प्रकार की वाणिज्यिक खेती है। इस प्रकार की खेती लंबे चौड़े क्षेत्र में एकल फसल बोई जाती है। रोपड़ कृषि उद्योग और कृषि के बीच एक अंतरा पृष्ठ है, यानी इंटरफेस है। रोपड़ कृषि व्यापक क्षेत्र में की जाती है, जो अत्यधिक पूंजी और श्रमिकों की सहायता से की जाती है। इससे प्राप्त सारा उत्पादन उद्योग में कच्चे माल के रूप में प्रयोग होता है। भारत में चाय, कॉफी, रबड़, गन्ना, केला इत्यादि महत्वपूर्ण रोपड़ फसलें हैं। यानी भारत में चाय, कॉफी, रबड़, गन्ना, केला, इन सब जो कृषि सॉरी ये सब जो फसलें हैं ये रोपनी के माध्यम से उगाई जाती हैं, इन्हें रोपा जाता है, इसे हम रोपड़ फसलें कहते हैं। असम और उत्तरी बंगाल में चाय, कर्नाटक में कॉफी वहाँ की मुख्य रोपड़ फसलें हैं। यानी उत्तरी बंगाल में चाय और कर्नाटक में कॉफी वहाँ की मुख्य रोपड़ फसलें हैं। चूँकि रोपड़ कृषि में उत्पादन बिक्री के लिए होता है, जो रोपड़ कृषि में उत्पादन है वह बिक्री के लिए होता है। यहाँ पे देखिए एक बांस की कृषि को दिखाया गया है, होता है। इसलिए इसके विकास में परिवहन और संचार साधन से संबंधित उद्योग और बाजार महत्वपूर्ण योगदान देते हैं। अब यहाँ पे देखते हैं सस्य प्रारूप क्या होता है। सस्य प्रारूप, आपने भारत की भौतिक भौतिक विविधताओं और संस्कृतियों की बहुलताओं के संबंध में अध्ययन किया है। यह देश में कृषि पद्धतियों और सस्य प्रारूपों में प्रतिबिंबित होता है। इसलिए देश में बोई जाने वाली फसलों में अनेक प्रकार के खाद्यान्न और रेशे वाली फसलें, सब्जियां, फल, मसाले इत्यादि शामिल हैं। भारत में तीन सस्य ऋतुएं हैं जो इस प्रकार हैं: रबी, खरीफ और जायद। ये तीन सस्य ऋतुएं हैं, इसमें रबी, खरीफ और जायद। तो अब बात करते हैं रबी की। पहली रबी, ये पहली हम पढ़ रहे हैं। रबी फसलों को शीत ऋतु में अक्टूबर से दिसंबर के मध्य बोया जाता है। ग्रीष्म ऋतु में अप्रैल से जून के मध्य काटा जाता है। इसमें गेहूं, जौ, मटर, चना और सरसों मुख्य रबी की फसलें हैं। ये जो गेहूं, जौ, मटर, चना, सरसों है, यह रबी की फसलें हैं। जो रबी की फसल होती है अक्टूबर से दिसंबर के मध्य बोई जाती है और अप्रैल और जून के मध्य काटा जाता है इसको गर्मी के मौसम में। यद्यपि ये फसलें देश के विस्तृत भाग में बोई जाती है। उत्तर और उत्तरी पश्चिम राज्य जैसे पंजाब, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश गेहूं और अन्य रबी फसलों के उत्पादन के लिए महत्वपूर्ण राज्य हैं।
शीत ऋतु में शीतोष्ण पश्चिमी विक्षोभों से होने वाली वर्षा इन फ़सलों के अत्यधिक उत्पादन में सहायक होती है। पंजाब, हरियाणा, पश्चिमी उत्तर प्रदेश और राजस्थान के कुछ भागों में हरित क्रांति की सफलता भी उपर्युक्त रबी फ़सलों में वृद्धि की एक महत्व, वृद्धि में एक महत्वपूर्ण कारक है। अब चलिए आगे देखते हैं। अब दूसरी बात करते हैं खरीफ। दूसरे नंबर, खरीफ। खरीफ फ़सलें देश के विभिन्न क्षेत्रों में मानसून के आगमन के साथ बोई जाती है और सितंबर अक्टूबर में काट ली जाती है। इस ऋतु में बोई जाने वाली मुख्य फ़सलों में चावल, मक्का, ज्वार, बाजरा, तूर, अरहर, मूंग, उड़द, कपास, जूट, मूंगफली, सोयाबीन शामिल है। चावल की खेती मुख्य रूप से असम, पश्चिमी बंगाल, ओडिशा, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, तमिलनाडु, केरल और महाराष्ट्र, विशेषकर कोंकण तटीय क्षेत्रों में उत्तर प्रदेश और बिहार में की जाती है। पिछले कुछ वर्षों में चावल पंजाब और हरियाणा में बोई जाने वाली महत्वपूर्ण फ़सल बन गई है। असम, पश्चिमी बंगाल और उड़ीसा में धान की तीन फ़सलें आस, अमन और बोरो बोई जाती हैं। जो पश्चिमी सॉरी असम, पश्चिमी बंगाल और उड़ीसा में धान की तीन फ़सलें, जिसे एक है आस, अमन, बोरो, इसको याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। कब पूछ दे कौन सा शब्द रिलेटेड है तो यहाँ पे आप याद रखेंगे कि धान की फ़सलें हैं। अब यहाँ पे दोनों के बीच अंतर को देखते हैं। रबी और खरीफ फ़सल ऋतुओं के बीच ग्रीष्म ऋतु में बोई जाने वाली फ़सल जायद कहा जाता है। तीसरी, जो रबी और खरीफ की फ़सल ऋतुओं में के बीच जिसे ग्रीष्म ऋतु में बोई जाती है उसे हम जायद कहते हैं। जायद ऋतुओं में मुख्यतः तरबूज, खरबूज, खीरे, सब्ज़ियाँ और चारे की फ़सल फ़सलों की खेती की जाती है। गन्ने की फ़सल को तैयार होने में लगभग एक वर्ष लगता है। गन्ने की जो कृषि होती है इस फ़सल को होने में लगभग एक वर्ष लग जाता है। अब यहाँ पे कुछ मुख्य फ़सलें हैं, इनके बारे में पढ़ते हैं। मिट्टी, जलवायु और कृषि पद्धति में अंतर के कारण देश के विभिन्न क्षेत्रों में अनेक प्रकार की खाद्य और अखाद्य फ़सलें उगाई जाती हैं। भारत में उगाई जाने वाली मुख्य फ़सलें चावल, गेहूँ, मोटे अनाज, दालें, चाय, कॉफ़ी, गन्ना, तिलहन, कपास और जूट इत्यादि है। भारत में अधिकांश लोगों का खाद्यान्न चावल है। हमारा देश चीन के बाद दूसरा सबसे बड़ा चावल उत्पादक देश है।
उत्पादक देश है। यह एक खरीफ की फ़सल है जिसे उगाने के लिए उच्च तापमान सेल्सियस यानी 25 डिग्री सेल्सियस से ऊपर और अधिक आर्द्रता 100 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा की आवश्यकता होती है। कम वर्षा वाले क्षेत्रों में इसे सिंचाई के माध्यम से उगाया जाता है। तो अभी तक हम बात कर रहे थे चावल की। अब आगे देखते हैं। चावल उत्तर और उत्तर पूर्वी मैदानों, तटीय क्षेत्रों और डेल्टाई प्रदेशों में उगाया जाता है। नहरों के जाल और नलकूपों की सघनता के कारण पंजाब, हरियाणा और पश्चिमी उत्तर प्रदेश और राजस्थान के कुछ कम वर्षा वाले क्षेत्रों में भी चावल की फ़सल उगाना संभव हो पाया है। अब हम दूसरी फ़सल देखते हैं गेहूँ। भारत की दूसरी सबसे महत्वपूर्ण खाद्यान्न फ़सल है जो देश के उत्तर और और उत्तर पश्चिमी भागों में पैदा की जाती है। रबी की फ़सल को उगाने के लिए शीत ऋतु में पकने के समय खिली धूप की आवश्यकता होती है। इसे उगाने के लिए समान रूप से वितरित 50 से 75 सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा की आवश्यकता होती है। देश देश में गेहूँ उगाने वाले दो मुख्य क्षेत्र, उत्तर पश्चिम में गंगा सतलुज सतलुज का मैदान और दक्कन का काली मिट्टी वाला प्रदेश। पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, बिहार, राजस्थान के कुछ भाग गेहूँ पैदा करने गेहूँ पैदा करने वाले मुख्य राज्य हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे एक मैप दिया गया था, इसको देखते हैं यहाँ पे क्या बताया गया है इस मैप पे। यहाँ पे जो हल्का ग्रीन है, ये प्रमुख क्षेत्र है और जो बिल्कुल सफ़ेद है, यहाँ पे एक गौड़ क्षेत्र को दर्शाया गया है। यहाँ पे इसके माध्यम से देखिए, ये जो है ये ये प्रमुख क्षेत्र है कृषि से रिलेटेड, ये गौड़ क्षेत्र है। अब बात करते हैं मिलेट्स, जो मोटे अनाज होते हैं उनकी। मोटे अनाज, ज्वार, बाजरा और रागी भारत में उगाए जाने वाले मोटे अनाज हैं। यद्यपि इन्हें मोटा अनाज कहा जाता है, परंतु इसमें पोषक तत्वों की मात्रा अत्यधिक होती है। उदाहरणतः रागी में प्रयुक्त मात्रा में लोहा, कैल्शियम, सूक्ष्म सूक्ष्म पोषक और भूसी मिलती है। क्षेत्रफल और उत्पादन की दृष्टि से ज्वार देश की तीसरी देश की तीसरी सबसे महत्वपूर्ण फ़सल है। यह फ़सल वर्षा पर निर्भर करती है, निर्भर होती है। अधिकतर आर्द्र क्षेत्रों क्षेत्रों में उगाए जाने के कारण इसके लिए सिंचाई की आवश्यकता नहीं होती है। इसके प्रमुख उत्पादक राज्य जैसे महाराष्ट्र महाराष्ट्र मिलेट के मामले में पहले स्थान पर है। कर्नाटक, आंध्र प्रदेश और मध्य प्रदेश।
यहाँ पे मिलेट अत्यधिक मात्रा में उगाया जाता है। अब बात करते हैं बाजरा की। बाजरा यह बलुआ और उथली काली मिट्टी पर उगाया जाता है। राजस्थान, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात और हरियाणा इसके मुख्य उत्पादक राज्य हैं। रागी शुष्क प्रदेशों की फसल है और यह लाल, काली, बलुआ, दोमट और उथली काली मिट्टी पर अच्छी तरह से उगाई जाती है। रागी के प्रमुख उत्पादक राज्य कर्नाटक, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम, झारखंड और अरुणाचल प्रदेश हैं। यहाँ पे रागी के मुख्य उत्पादक राज्य जैसे कर्नाटक, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम, झारखंड और अरुणाचल प्रदेश है। अब अगली फसल है मक्का। यह एक ऐसी फसल है जो खाद्यान्न व चारा दोनों में प्रयोग होती है। यह एक खरीफ फसल है मक्का। इस मैप को देखते हैं, यहाँ पे वही बात है, यहाँ पे जो यह पूरा एरिया है इस निशान का, यह प्रमुख क्षेत्र है, यह गौण क्षेत्र है। मक्का मक्का को जो 21 डिग्री सेल्सियस से 27 डिग्री सेल्सियस तापमान में और पुरानी जलोढ़ मिट्टी पर अच्छी प्रकार से उगाई जाती है। बिहार जैसे कुछ राज्यों में मक्का रबी की ऋतु में भी उगाई जाती है। आधुनिक प्रौद्योगिकी निवेशों जैसे उच्च पैदावार देने वाले बीजों, उर्वरकों और सिंचाई के उपयोग से मक्का का उत्पादन बढ़ा है। कर्नाटक, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, बिहार, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना मक्का के मुख्य उत्पादक राज्य हैं। अब बात करते हैं दालें। ये देखिए यहाँ पे मक्का की कृषि करती हुई महिलाएँ। दालें, भारत विश्व में दालों का सबसे बड़ा उत्पादक है, उत्पादक तथा उपभोक्ता देश है। शाकाहारी खाने में दालें सबसे अधिक प्रोटीनदायक होती हैं। तूर जिसे हम अरहर कहते हैं, उड़द, मूंग, मसूर, मटर और चना भारत की मुख्य दलहनी फसलें हैं। क्या आप बता सकते हैं इनमें से कौन सी दाल खरीफ खरीफ में और कौन सी रबी में बोई जाती है? या आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएँगे। कुछ काम आप लोग भी किया कीजिए फ्रेंड्स। उगाई जाती है। दालों को कम नमी की आवश्यकता होती है, इन्हें शुष्क परिस्थिति में भी उगाया जा सकता है। फलीदार फसल होने के नाते अरहर को छोड़कर अन्य सभी दालें वायु से नाइट्रोजन लेकर भूमि की उर्वरता को बनाए रखती हैं। यानी अरहर जो होती है यह वायु से नाइट्रोजन नहीं लेती है, इससे भूमि की उर्वरता नहीं बनती है अरहर से, बल्कि भूमि की उर्वरता खत्म होती है।
इन फ़सलों को आमतौर पर अन्य फ़सलों के आवर्तन, रोटेटिंग में बोया जाता है। भारत में मध्य प्रदेश, राजस्थान, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश और कर्नाटक दाल के मुख्य उत्पादक राज्य हैं। और खाद्यान्नों के अलावा अन्य कुछ फ़सलें हैं, इनके बारे में जान लेते हैं। गन्ना गन्ना एक उष्ण और उपोष्ण कटिबंधीय फ़सल है। यह 21 डिग्री सेल्सियस से 27 डिग्री सेल्सियस तापमान तापमान और 75 सेंटीमीटर से 100 सेंटीमीटर तक की वार्षिक वर्षा वाली उष्ण और आर्द्र जलवायु में बोई जाती है। कम वर्षा वाले प्रदेशों में सिंचाई की आवश्यकता होती है। इसे अनेक मिट्टियों में उगाया जा सकता है। इसके लिए बुआई से लेकर कटाई तक काफ़ी शारीरिक श्रम की आवश्यकता होती है। ब्राज़ील के बाद भारत गन्ने का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक देश है। यह चीनी, गुड़, खांडसारी और शीरा बनाने के काम आता है। उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटक, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, बिहार, पंजाब और हरियाणा गन्ना के मुख्य उत्पादक राज्य हैं। इसमें याद रखने वाली बात यह है कि उत्तर प्रदेश पहले स्थान पर है और महाराष्ट्र दूसरे स्थान पर, कर्नाटक तीसरे स्थान पर। बात करते हैं तिलहन। यहाँ पे देखिए गन्ने की कृषि इस प्रकार से की गई है। हर जगह अपना अलग अलग तरीका होता है बोने का। तिलहन। 2018 में भारत विश्व में चीन के बाद दूसरा सबसे बड़ा तिलहन उत्पादक देश था। सन 2018 में तोरिया के उत्पादन में भारत का विश्व में कनाडा और चीन के बाद तीसरा स्थान था। देश में कुल बोए गए क्षेत्र में 12 प्रतिशत भाग पर कई तिलहन की फ़सलें उगाई जाती हैं। मूंगफली, सरसों, नारियल, तिल, सोयाबीन, अरंडी, बिनौला, अलसी और सूरजमुखी भारत में उगाए जाने वाली मुख्य तिलहन की फ़सलें हैं। इसे याद रखिए, मूंगफली, सरसों, नारियल, तिल, सोयाबीन, अरंडी, बिनौला, अलसी, सूरजमुखी उगाए जाने वाली मुख्य तिलहन की फ़सलें हैं। इनमें से अधिकतर खाद्य हैं और खाना बनाने में प्रयोग किए जाते हैं, परंतु इनमें से कुछ तेल के बीजों को साबुन, प्रसाधन, श्रृंगार का सामान और उबटन उद्योग में कच्चे माल के रूप में प्रयोग किया जाता है। मूंगफली खरीफ की फ़सल है तथा देश में मुख्य तिलहनों के कुल उत्पादन का आधा भाग इसी फ़सल से प्राप्त होता है। गुजराती मूंगफली का प्रमुख उत्पादक राज्य है। गुजरात सॉरी गुजरात मूंगफली का प्रमुख उत्पादक राज्य है। इसके अतिरिक्त राजस्थान और तमिलनाडु मूंगफली के अन्य मुख्य उत्पादक राज्य हैं।
ये डेटा बता जाए उन्नीस और बीस का। अलसी और सरसों रबी की फ़सलें हैं। तिल और उत्तरी भारत में खरीफ की फ़सल है। तिल उत्तरी भारत में खरीफ की फ़सल है और दक्षिणी भारत में रबी की। अरंडी खरीफ और रबी दोनों ही दोनों ही फ़सल ऋतुओं में बोया जाता है। अरंडी खरीफ और रबी दोनों ही फ़सल ऋतुओं में बोया जाता है। फ्रेंड्स, थोड़ा सा बोरिंग भले लग सकता है, बहुत कॉन्सेप्चुअल और इम्पोर्टेंट चैप्टर है, तो इसमें छोटी छोटी बातों का आपको बहुत बारीकी से ध्यान रखना है और एक एक फ़सल के बारे में जानना है, कहाँ पे बोई जाती है, किस क्षेत्र में किस नाम से जाना जाता है। तो ये आपके माइंड में एक खाका तैयार होना चाहिए कि कौन कौन सा कहाँ पे क्या बोली जाती है, कैसे बोई जाती है, क्या उनकी प्रक्रिया है। तो चलिए अब आगे देखते हैं। अब अगली फ़सल है चाय। चाय तो हम सबकी बहुत फेवरेट है, तो चाय की जानकारी तो डेफिनेटली होनी ही चाहिए। तो अब अगली फ़सल है चाय, इसके बारे में पढ़ते हैं। चाय की खेती रोपण कृषि का एक उदाहरण है। यह एक महत्वपूर्ण पेय पदार्थों की फ़सल है जिसे शुरुआत में अंग्रेज़ भारत में लाए थे। आज अधिकतर चाय बागानों के मालिक भारतीय हैं। चाय का पौधा उष्ण और उपोष्ण कटिबंधीय जलवायु, ह्यूमस और जीवाश्म युक्त गहरी मिट्टी और सुगम जल निकास वाले ढलवा क्षेत्रों में भली भांति उगाया जाता है। चाय की झाड़ियों को उगाने के लिए वर्ष भर उष्ण, नम और पाला रहित जलवायु की आवश्यकता होती है। वर्ष भर समान रूप से होने वाली वर्षा की बौछारें इसकी कोमल पत्तियों के विकास में सहायक होती है। चाय एक श्रम सघन उद्योग है। इसके लिए प्रचुर मात्रा में सस्ता और कुशल श्रम चाहिए। इसकी ताजगी बनाए रखने के लिए चाय की पत्तियाँ बगान में बगान में ही संसाधित की जाती हैं। चाय के मुख्य उत्पादक क्षेत्रों में असम, पश्चिमी बंगाल, दार्जिलिंग और जलपाईगुड़ी जिलों की पहाड़ियाँ, तमिलनाडु और केरल है। यही चाय मुख्य रूप से असम में और पश्चिमी बंगाल, दार्जिलिंग और जलपाईगुड़ी जिलों की पहाड़ियाँ, जिलों की पहाड़ियाँ और तमिलनाडु और केरल, इसको आप याद रखिएगा, उगाई जाती है। इसके अलावा हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, मेघालय, आंध्र प्रदेश, त्रिपुरा आदि राज्यों में भी चाय उगाई जाती है। सन 2018 में भारत विश्व में चीन के बाद दूसरा चाय उत्पादक देश था। अब बात करते हैं दूसरी एक अगली फ़सल। ये देखिए चाय की कृषि इस तरह से की जाती है। यहाँ पे चाय की पत्तियों को चुनती श्रमिक महिलाएँ जो काम करती हैं। अब यहाँ पे कॉफ़ी की बात करते हैं।
भारतीय कॉफ़ी अपनी गुणवत्ता के लिए विश्व विख्यात है। हमारे देश में अरेबिका किस्म की कॉफ़ी, जो अरेबिका है हमारे देश की इस एक बहुत महत्वपूर्ण कॉफ़ी है जो बहुत प्रसिद्ध है विश्व में, पैदा की जाती है, जो आरंभ में यमन से लाई गई थी। इस किस्म की कॉफ़ी विश्व भर में अधिक मांग है। इसकी कृषि की शुरुआत बाबा बुदन की पहाड़ियों से हुई थी। तो आप एक क्वेश्चन आपसे है कि बाबा बुदन की पहाड़ियाँ कहाँ हैं, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा। इसकी खेती नीलगिरी की पहाड़ियों के आसपास कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु में की जाती है। बागवानी फसलें। बागवानी फसलें सन 2018 में भारत विश्व में फलों और सब्जियों के उत्पादन में चीन के बाद दूसरा स्थान था। भारत उष्ण और शीतोष्ण कटिबंधीय दोनों ही प्रकार के फलों का उत्पादक है। भारतीय फलों जिनमें महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, उत्तर प्रदेश और पश्चिमी बंगाल के आम, नागपुर और चेरापूंजी, मेघालय के संतरे, केरल, मिजोरम, महाराष्ट्र और तमिलनाडु के केले, उत्तर प्रदेश, बिहार की लीची, मेघालय के अनानास, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और महाराष्ट्र के अंगूर तथा हिमाचल प्रदेश और जम्मू कश्मीर के सेब, सेब, नाशपाती, खुबानी और अखरोट विश्व में बहुत विश्व में बहुत मांग है। यानी ये जो इतनी इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं, कहाँ पे किस प्रकार के फल होते हैं, ये आपको याद रखना है। चलिए अब आगे देखते हैं। यहाँ पे देखिए चित्र दिया गया है, यहाँ पे अनार, यहाँ पे सेब, ये है अखरोट, यहाँ पे इस प्रकार से ये फल लगे हुए हैं। भारत का मटर, फूल गोभी, प्याज, बंद गोभी, टमाटर, बैगन और आलू उत्पादन में प्रमुख स्थान है भारत का। अखाद्य फसलें, अब बात करते हैं अखाद्य फसलें। रबड़ भूमध्य रेखीय क्षेत्र की फसल है, परंतु विशेष परिस्थितियों में उष्ण और उपोष्ण क्षेत्रों में भी उगाई जाती है। इसको 200 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा और 25 डिग्री सेल्सियस से अधिक तापमान वाली नम और आर्द्र जलवायु की आवश्यकता होती है। रबड़ एक महत्वपूर्ण कच्चा माल है जो उद्योगों में प्रयुक्त होता है। इसे मुख्य रूप से केरल, तमिलनाडु, कर्नाटक, अंडमान निकोबार द्वीप समूह और मेघालय में गारो पहाड़ियों में उगाया जाता है।
अब बात करते हैं रेशेदार फलों की, सॉरी रेशेदार फसलों की। कपास, जूट, सन और प्राकृतिक रेशम भारत में उगाई जाने वाली चार मुख्य रेशेदार फसलें हैं। कपास, जूट, सन और प्राकृतिक रेशम। इनमें से पहली तीन मिट्टी में फसल उगाने से प्राप्त होती है और चौथा रेशम के कीड़े को कोकून से प्राप्त किया जाता है। जो तीसरा है, चौथा इसे रेशम के कीड़े जो होते हैं तो वो जालीनुमा संरचना बनाते हैं, उससे हमें रेशम प्राप्त होता है। अब चलिए देखते हैं कपास के बारे में। भारत को कपास और पौधे का मूल स्थान माना जाता है। सूती कपड़ा उद्योग में कपास एक मुख्य कच्चा माल है। कपास उत्पादन में भारत विश्व में चीन के बाद दूसरा स्थान है। दक्कन पठार के शुष्कतर भागों में काली मिट्टी कपास उत्पादन के लिए उपयुक्त मानी जाती है, यानी कपास को काली मिट्टी में ही उगाया जाता है। इस फसल को उगाने के लिए उच्च तापमान, हल्की वर्षा या सिंचाई, 210 पाला रहित दिन और खिली धूप की आवश्यकता होती है। यह खरीफ की फसल है और इसे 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 पककर तैयार होने में छः से आठ महीने लगते हैं। महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, तमिलनाडु, पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश कपास के मुख्य उत्पादक राज्य हैं। तो कपास के मामले में सबसे पहला स्थान हुआ महाराष्ट्र का, दूसरा गुजरात का, तीसरा मध्य प्रदेश का। अब अगली फसल है जूट। जूट को सुनहरा रेशा कहा जाता है। जूट की फसल बाढ़ के मैदानों में जल निकास वाली उर्वरक मिट्टी में उगाई जाती है, जहां हर वर्ष बाढ़ से आई नई मिट्टी जमा होती है। इसके बढ़ने के समय उच्च तापमान की आवश्यकता होती है। पश्चिम बंगाल, बिहार, असम और उड़ीसा तथा मेघालय जूट उत्पादक राज्य हैं। इनका प्रयोग बोरियों, चटाई, रस्सी, तंतु व धागे, गलीचे और दूसरी दस्तकारी की वस्तुएं बनाने में किया जाता है। यानी जूट भी हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पे कुछ सुधार की बात की जा रही है, इसको देख लेते हैं। प्रौद्योगिकी और संस्थागत सुधार। जैसा कि पहले बताया गया है कि भारत में कृषि हजारों वर्षों से की जा रही है, परंतु प्रौद्योगिकी और संस्थागत परिवर्तन के अभाव में लगातार भूमि संसाधन के प्रयोग से कृषि का विकास अवरुद्ध होता जाता है, इसकी गति मंद हो जाती है। सिंचाई के साधनों का विकास होने के उपरांत भी देश एक बहुत बड़े भाग में अभी भी किसान खेती-बाड़ी के लिए मानसून और भूमि की प्राकृतिक उर्वरता पर निर्भर है। बढ़ती हुई जनसंख्या के लिए यह एक महत्वपूर्ण चुनौती है। यानी जो हमारे यहाँ का जो कृषि से रिलेटेड सिस्टम है वो सारी कृषि सिंचाई जो है वो मानसून पर निर्भर करती है। बाय the way अगर मानसून अच्छा नहीं आता, मानसून की जो वर्षा हुई वो अच्छी नहीं हुई, मानसून समय से नहीं आया, तो कृषि का काफ़ी हद तक नुकसान हो जाता है। तो ये एक बहुत बड़ी गलती है, ये बहुत बड़ी चुनौती है हमारे सामने कृषि से रिलेटेड किसानों के लिए। साठ प्रतिशत से भी अधिक लोगों को आजीविका प्रदान करने वाली कृषि। कृषि सुधार में गंभीर तकनीकी एवं संस्थागत सुधार लाने की आवश्यकता है। स्वतंत्रता के पश्चात देश में संस्थागत सुधार के लिए जोतों की चकबंदी, सहकारिता तथा जमींदारी आदि समाप्त करने की प्राथमिकता दी गई है। प्रथम पंचवर्षीय योजना में भूमि सुधार मुख्य लक्ष्य था। भूमि पर पुश्तैनी अधिकार के कारण यह टुकड़ों में बढ़ती जा रही थी, जिसकी चकबंदी करना अनिवार्य था। चकबंदी से जो हमारी भूमि है वो इकट्ठी हो जाती है। भूमि सुधार के कानून तो बने, परंतु इसके लागू करने में ढील की गई। 1960 और 1970 के दशकों में भारत सरकार ने कई प्रकार के कृषि सुधारों की शुरुआत की। पैकेज टेक्नोलॉजी पर आधारित हरित क्रांति, श्वेत क्रांति, ऑपरेशन फ्लड जैसी कृषि सुधार के लिए कुछ रणनीतियाँ आरंभ की गई थी, परंतु इसके कारण विकास कुछ क्षेत्रों तक ही सीमित रह गया। इसलिए 1980 तथा 1990 के दशक में व्यापक भूमि विकास कार्यक्रम शुरू किया गया, जो संस्थागत और तकनीकी सुधार पर आधारित था। इस दिशा में उठाए गए कुछ महत्वपूर्ण कदमों में सूखा, बाढ़, चक्रवात, आग और बीमारी के लिए फसल बीमा के प्रावधान और किसानों को कम दर पर ऋण सुविधाएँ प्रदान करने के लिए ग्रामीण बैंकों, सहकारी समितियों और बैंकों की स्थापना सम्मिलित थे सम्मिलित थे। किसानों के लाभ के लिए भारत सरकार ने किसान क्रेडिट कार्ड और व्यक्तिगत दुर्घटना बीमा योजना बीमा योजना की बीमा योजना भी शुरू की है। इसके अलावा आकाशवाणी और दूरदर्शन पर दूरदर्शन पर किसानों के लिए मौसम की जानकारी, बुलेटिन और कृषि कार्यक्रम प्रसारित किए जाते हैं। किसानों को बिचौलियों और दलालों के शोषण से बचाने के लिए न्यूनतम सहायता मूल्य और कुछ महत्वपूर्ण फसलों के लाभदायक खरीद मूल्यों की सरकार घोषणा करती है। अब यहाँ पे भूदान ग्रामदान के बारे में दिया गया है, इसको पढ़ लेते हैं क्या होता है। भूदान ग्रामदान, महात्मा गांधी ने विनोबा भावे, जिनके उनके सत्याग्रह में सबसे निष्ठावान सत्याग्रही की तरह भाग लिया था, को अपना आध्यात्मिक उत्तराधिकारी घोषित किया था। उनकी गांधी जी गांधी जी के स्वराज अवधारणा में भी गहरी आस्था थी। गांधी जी की शहादत शहादत के बाद उनके संदेश को लोगों तक पहुँचाने के लिए विनोबा विनोबा भावे ने लगभग पूरे देश की पदयात्रा की। एक बार जब वे आंध्र प्रदेश के एक गाँव पोचमपल्ली में बोल रहे थे तो कुछ भूमिहीन ग्राम, गरीब ग्रामीणों ने उनसे अपने आर्थिक भरण पोषण के लिए कुछ भूमि मांगी। विनोबा भावे ने उनसे तुरंत कोई वादा तो नहीं किया, परंतु उनको आश्वासन दिया कि यदि वे सहकारी खेती करें तो वे सरकार से बात करके उनके लिए ज़मीन मुहैया करवाएँगे। अचानक श्री रामचंद्र रेड्डी उठ खड़े हुए। उन्होंने 80 भूमिहीन ग्रामीण किसानों को 80 एकड़ भूमि बांटने की पेशकश की। इसे भूदान नाम से जाना गया। बाद में विनोबा भावे ने यात्राएँ की और अपना यह विचार पूरे भारत में फैलाया कि कुछ जमींदारों ने जो अनेक गाँवों के मालिक थे, भूमिहीनों को पूरा गाँव देने की पेशकश भी की। इसे ग्रामदान कहा जाता है। परंतु कुछ जमींदारों ने तो भूमि सीमा कानून से बचने के लिए अपनी भूमि का एक हिस्सा दान किया। विनोबा भावे द्वारा शुरू किए गए इस भूदान ग्राम दान आंदोलन को रक्तहीन क्रांति भी कहा जाता है। तो कई बार फ्रेंड्स अगर क्वेश्चन आ गया कि जो रक्तहीन क्रांति किसे कहते हैं तो वहाँ जो भी ऑप्शन आपको दिखे भूदान, ग्रामदान या फिर विनोबा भावे तो उस पर आपको तुरंत टिक कर देना है बिना कुछ सोचे समझे। तो फ्रेंड्स अब यहाँ पे कुछ अभ्यास प्रश्न दिया गया है। तो इसको देख लेते हैं। इसमें से पहला क्वेश्चन है, पहला, निम्नलिखित में से कौन सा उस कृषि प्रणाली को दर्शाता है जिसमें एक ही फ़सल लंबे चौड़े क्षेत्र में उगाई जाती है? तो यहाँ पे जैसा कि हमने सबके बारे में पढ़ा, यहाँ ऐसी कोई बात नहीं मिली। तो यहाँ पे हम यह यह देख सकते हैं कि इसमें जो बागवानी की फ़सल होती है, लंबे चौड़े क्षेत्र में एक ही फ़सल बोई जाती है। तो यहाँ हो गया बागवानी, इसका उत्तर। इसमें है कि कौन सी रबी की फ़सल है तो इसका हो जाएगा चना। तो तीसरा, इनमें से कौन सी एक फलीदार फ़सल है तो इसमें हो जाएगा इसका आंसर दालें। तो यहाँ पे आ, कुछ छोटे प्रश्न दिए गए हैं, इनको तीस शब्दों में इसका उत्तर देना है। तो इसका उत्तर आप हमें कमेंट बॉक्स में भी दे सकते हैं या फिर अपने बुक में भी लिख सकते हैं या फिर पढ़ सकते हैं। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। अगर आपको हमारा सेशन पसंद आ रहा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने दोस्तों को शेयर भी कर दीजिए। फ्रेंड्स यह चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट था, हमने बहुत बारीकी से इसको पढ़ाने की कोशिश की और आप इसको एक बार, दो बार, तीन, चार बार पढ़ेंगे तो आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। तो थैंक यू सो मच. मिलते हैं अगले पार्ट में।